आइए पाठ से संबंधित भिन्न तरह के प्रश्न और किस तरह पूछे जा सकते हैं वे देखते हैं। तो अगला अभ्यास है निर्देश। अधोलिखितानां वाक्यानां हिंदी भाषया अनुवादम कुरुत। नीचे लिखे हुए वाक्यों के हिंदी भाषा में अनुवाद करो, अर्थात नीचे जो वाक्य लिखे हुए हैं उन वाक्यों को हिंदी में अनुवाद करना है। पहला वाक्य, मातुः नाम भाग्यवती आसीत। अब इस संस्कृत में लिखा हुआ वाक्य है, इसको हमको हिंदी में बताना है। पाठ हमने भली भांति पढ़ा है और समझा है तो निश्चित रूप से इसका उत्तर दे सकते हैं। इसका अनुवाद होगा, माता का नाम भाग्यवती था। अगला वाक्य, न त्वहं कामये राज्यम, मैं राज्य की कामना नहीं करता हूँ, मैं तो राज्य की कामना नहीं करता हूँ। ये हो गया। अगला वाक्य, अत्र सेवा केंद्राणि संचालितानि, यहाँ सेवा केंद्र संचालित हो रहे हैं। क्या होगा? अत्र माने यहाँ, सेवा केंद्राणि मतलब सेवा केंद्र, संचालितानि संचालित हो रहे हैं, तो यहाँ सेवा केंद्र संचालित हो रहे हैं। अगला वाक्य है, इदम नगरम परिपूतम भवत। इदम मतलब होता है यह, नगरम का मतलब हुआ नगर, परिपूतम का मतलब हुआ पवित्र, अभवत का मतलब होता है हुआ। तो इदम नगरम परिपूतम भवत, तो यह नगर परिपूत हुआ या यह नगर पवित्र हुआ। अगला वाक्य है, सह देशे ख्यातिम लब्धवान। सह का मतलब होता है वह या वे, वे देश में ख्यातिम मतलब ख्याति या प्रसिद्धि या कीर्ति या यश या नाम, तो सह देशे ख्यातिम लब्धवान, लब्धवान का मतलब प्राप्त किए, उन्होंने देश में प्रसिद्धि प्राप्त किया या वे देश में ख्याति प्राप्त किए। तो ऐसा कहें तो हो गया ये। तो इस तरह से अनुवाद से संबंधित प्रश्न पूछे जा सकते हैं। तो अनुवाद में ध्यान दीजिएगा, कभी वाक्य संस्कृत में दिए जाएंगे उनका हिंदी में अर्थ पूछा जा सकता है, कभी हिंदी में वाक्य दिए जाएं तो उनका संस्कृत में अनुवाद पूछा जा सकता है। आइए हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है अधोलिखितानां वाक्यानां संस्कृत भाषया अनुवादं कुरुत। नीचे लिखे हुए वाक्यों के संस्कृत भाषा में अनुवाद करो। अर्थात यहाँ कुछ वाक्य भी दिए जाएँगे, उन वाक्यों के हमें संस्कृत में रूपांतरित करना है। पहला वाक्य है, मैं स्वर्ग नहीं चाहता हूँ। अहम स्वर्गम न इच्छामि या अहम स्वर्गम न कामये। दोनों तरह से आप कह सकते हैं, इच्छामि भी कह सकते हैं, कामये भी कह सकते हैं। क्योंकि यहाँ जो शब्द दिया है चाहना, तो चाहना के लिए जितनी धातुओं का प्रयोग किया जाता है उतनी धातुओं के रूप आप यहाँ प्रयुक्त कर सकते हैं। तो अहम स्वर्गम न कामये, ये भी सही है, और साथ ही अहम स्वर्गम न इच्छामि ऐसा भी लिख सकते हैं। अगला वाक्य है, आत्मानंद के पिता का नाम धनी राम था। इसका अनुवाद करना है तो आत्मानंद के, आत्मानंद शब्द में षष्ठी विभक्ति का प्रयोग करना है, षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग करना है, और पिता का तो पितृ शब्द जो है इसमें भी हमको षष्ठी विभक्ति एक वचन का प्रयोग करना है। और था ये आसीत माने अस धातु लंग लकार प्रथम पुरुष एक वचन का रूप हमको लेना होगा। तो आत्मानंद का षष्ठी विभक्ति क्या होगा? आत्मानंदस्य पिता का, पितृ शब्द का षष्ठी विभक्ति क्या होगा? पितुः। तो आत्मानंदस्य पितुः नाम धनीरामः आसीत्। आत्मानंद के पिता का नाम धनीराम था। आत्मानंदस्य पितुः नाम धनीरामः आसीत्। हो गया, ऐसा कर दीजिए। अगला वाक्य है, नारायणपुर बस्तर वन प्रांत में है। नारायणपुरम बस्तरस्य वन प्रांतरे अस्ति। नारायणपुर बस्तर के वन प्रांत में है। नारायणपुरम बस्तरस्य वन प्रांतरे अस्ति। अगला वाक्य, स्वामी आत्मानंद का संगठन कौशल अपूर्व था। स्वामी आत्मानंदस्य संगठन कौशलम अपूर्वम आसीत्। स्वामी आत्मानंद का संगठन कौशल अपूर्व था। स्वामी आत्मानंदस्य संगठन कौशलम अपूर्वम आसीत्। हो गया। अगला वाक्य, उनके द्वारा जीवन समर्पित किया गया। तो उनके द्वारा, तो इसमें यहाँ क्या होगा? तो से के द्वारा तृतीय विभक्ति का प्रयोग करना है। किसमें? उनके, यह सर्वनाम का प्रयोग किया गया है। तो तद सर्वनाम तृतीय विभक्ति एक वचन और पुल्लिंग का रूप। तो तेन जीवनम समर्पणम अकरोत्, उनके द्वारा जीवन समर्पण किया गया। तेन जीवनम समर्पणम अकरोत्, उनके द्वारा जीवन समर्पण किया गया। तो ये अनुवाद से संबंधित कुछ प्रश्न हुए। इसके अलावा रिक्त स्थान से संबंधित कुछ प्रश्न पूछे जा सकते हैं। आइए उन रिक्त स्थानों से संबंधित पूछे जाने वाले प्रश्न जो हमारे पाठ्य पुस्तक में दिए हुए हैं उन्हें हल करने का प्रयास करते हैं। अभ्यास है रिक्त स्थानानि पूर्यत, निर्देश है ये, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ध्यान दीजिएगा, रिक्त स्थान में कोई वाक्य होता है उसमें से किसी एक शब्द या दो शब्द को वहाँ से हटा दिया जाता है या गायब कर दिया जाता है। और कभी-कभी उन रिक्त स्थानों में क्या-क्या शब्द आएंगे उनके एक विकल्प दिए हुए जाते हैं, लेकिन विकल्प नहीं दिए हुए हों तब भी हमें रिक्त स्थान की पूर्ति करना आना चाहिए। तो यहाँ जो रिक्त स्थान दिए हुए उन्हें देखते हैं। आइए, पहला वाक्य है आत्मानंदस्य रिक्त स्थान सर्वत्र प्रशंसितम आसीत। अर्थ क्या होगा इसका? आत्मानंद का रिक्त स्थान सर्वत्र प्रशंसित था। तो आत्मानंद का क्या सर्वत्र प्रशंसित था? तो उत्तर है ध्येय वाक्यम। तो केवल आपको ध्येय वाक्यम बस इतना शब्द नहीं लिखना है। क्या करना है? जब भी रिक्त स्थान से संबंधित कोई प्रश्न पूछा जाता है आपको पूरे वाक्य को लिखना है और जहाँ रिक्त स्थान दिया है वहाँ उस रिक्त स्थान में क्या शब्द आएगा इसको लिखना है और उस शब्द को आपको रेखांकित करना है। तो इस तरह से रिक्त स्थान संबंधित प्रश्नों को हम हल करेंगे। तो पहला ही वाक्य है आत्मानंदस्य रिक्त स्थान सर्वत्र प्रशंसितम आसीत। उत्तर होगा ध्येय वाक्यम। तो उत्तर लिखेंगे आत्मानंदस्य ध्येय वाक्यम सर्वत्र प्रशंसितम आसीत और ध्येय वाक्यम को रेखांकित कर दीजिए, हो गया उत्तर। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला है रिक्त स्थान तमे वर्षे आत्मानंदः ब्रह्मलीनः अभवत्। अर्थात खाली स्थान वर्ष में आत्मानंद ब्रह्मलीन हुए। कब ब्रह्मलीन हुए थे? तो उत्तर है, हिंदी में क्या उत्तर है उसका? 26 अगस्त उन्नीस सौ नवासी को। तो लिखेंगे इसको षड्विंशतिः अगस्त नवाशीतिः अधिक नवशतोत्तर सहस्रतमे वर्षे आत्मानंदः ब्रह्मलीनः अभवत्। और यहाँ षड्विंशतिः अगस्त नवाशीतिः नव नवाशीतिः अधिक नव शतोत्तर सहस्र, इसको क्या करेंगे? इसको रेखांकित करेंगे। फिर तमे वर्षे आत्मानंदः ब्रह्मलीनः अभवत, ऐसा लिख दीजिए, हो गया। आगे बढ़ते हैं। रायपुरे विवेकानंद विद्यापीठम रिक्त स्थान। अब रिक्त स्थान में क्या आएगा? अर्थात रायपुर में विवेकानंद विद्यापीठ के बाद रिक्त स्थान दे दिया गया है, तो उस रिक्त स्थान पे क्या करना है? उस रिक्त स्थान की पूर्ति हमें ऐसा करना है कि जैसे वाक्य पूरा हो जाए, और ये हमें पाठ के आधार पर करना है। तो रायपुरे विवेकानंद विद्यापीठम स्थापितम, रायपुर में विवेकानंद विद्यापीठ स्थापित है। हो गया उत्तर। अगला वाक्य, खाली स्थान नेतृत्व प्रदत्तम, खाली स्थान नेतृत्व प्रदान किया गया। तो अपूर्वम नेतृत्व प्रदत्तम, अपूर्व नेतृत्व प्रदान किया गया। केन? स्वामी आत्मानंदेन, स्वामी आत्मानंदेन अपूर्वम नेतृत्वम प्रदत्तम, ऐसा भी आप लिख सकते हैं। स्वामी आत्मानंद के द्वारा अपूर्व नेतृत्व प्रदान किया गया, या केवल आप यही लिखें कि अपूर्वम नेतृत्वम प्रदत्तम, तब भी सही, सही है। लेकिन यहाँ अपूर्वम या स्वामी आत्मानंद नंदेन, स्वामी आत्मानंदेन अपूर्वम ये कह रहे हैं, तो इतने को पूरा हमको रेखांकित करना पड़ेगा। या केवल आप केवल अपूर्वम लिख रहे हैं तो केवल अपूर्वम को ही रेखांकित आपको करना है। तो अपूर्वम नेतृत्वम प्रदत्तम। अगला वाक्य है, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालयस्य रिक्त स्थान फेलोशिप प्राप्तवान असौ। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के कौन सा फेलोशिप उन्हें प्राप्त हुआ था? रेंगलर। तो यहाँ खाली स्थान में क्या लिखना है हमको? रेंगलर लिखना है। तो उत्तर हम कैसे लिखेंगे? वाक्य को पूरा लिखना है। वाक्य पूरा लिखें, कैम्ब्रिज विश्वविद्यालयस्य रेंगलर फेलोशिप प्राप्तवान असौ। कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय का रेंगलर फेलोशिप उन्होंने प्राप्त किया। तो ऐसा कहें, ये हो गया। तो ये रिक्त स्थान से संबंधित जो प्रश्न पूछे जाएंगे उसको आप इस तरह से हल कर सकते हैं।
साथ ही साथ जब हम पाठ पढ़े तो पाठ में विभिन्न शब्द जो आए थे, शब्द और धातु आए थे, उनसे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। आ, सब कोई भी एक शब्द का रूप दिया जा सकता है, उस शब्द रूप में से मूल शब्द क्या है ये पहचानने के लिए कहा जा सकता है, उसकी विभक्ति पहचानने के लिए कहा जा सकता है, उसका लिंग पहचानने के लिए कहा जा सकता है, उसका वचन पहचानने के लिए कहा जा सकता है। आइए यहाँ देखते हैं किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं। अभ्यास है, अधोलिखितानां पदानां मूल शब्द विभक्ति लिंगानि लिखत, अर्थात यहाँ नीचे लिखे हुए पदों के मूल शब्द, विभक्ति और लिंग को पहचान कर हमें लिखना है। जैसे शब्द रूपम, शब्द रूप दिया हुआ है, तो पदम एक पद दिया हुआ है, एक जैसे एक समाजे, यह एक यथा करके उदाहरण के रूप में दिया गया है, तो समाजे यह एक पद है, इसका मूल पद, मूल शब्द क्या है यह पहचानना है, इसमें कौन सी विभक्ति लगी यह पहचानना है और कौन से लिंग का है यह पहचानना है। तो समाजे यह पद है और इसका मूल शब्द है समाज, विभक्ति इसमें लगी हुई है सप्तमी, लिंग की पहचान पुल्लिंग, ये आपकी पुस्तक में दिया हुआ है। अब आगे के जो शब्द हैं उन्हें देखते हैं। भक्तस्य, भक्तस्य यह जो शब्द दिया हुआ है इसका मूल शब्द है भक्त और विभक्ति है षष्ठी और लिंग पुल्लिंग। और साथ ही यदि वचन कहें तो वचन है एक वचन। समाजे जो कहा गया है इसका भी वचन यदि हम कहें तो एक वचन आप लिख सकते हैं। भागवत्याह, भागवत्याह जो शब्द है इसका मूल शब्द है भागवती। देखिए भाग्य धन मतुप प्रत्यय के योग से शब्द बनता है भाग्यवती। मतु प्रत्यय के योग से वत या मत का योग होता है और मतु प्रत्यय के योग से बनने वाले जितने शब्द होते हैं उनके रूप तीनों लिंगों में चलते हैं, नपुंसक लिंग में भी, स्त्रीलिंग में भी और पुल्लिंग में भी। यहाँ भाग्यवती यह जो शब्द बना है, भाग्य शब्द में मतुप प्रत्यय लगा और इसके योग से जो शब्द बना है भाग्यवती, यह स्त्रीलिंग का रूप है। इसी तरह से पुल्लिंग में इसका रूप बनेगा भाग्यवान। तो भाग्यवत्याह यह जो शब्द आया है हमारे सामने, इसका मूल शब्द है भाग्यवती और विभक्ति की पहचान करनी है। तो विभक्ति कौन सी है? विभक्ति यहाँ पंचमी विभक्ति भी है और षष्ठी विभक्ति भी है और दोनों में एक वचन का यह रूप है।
और साथ ही साथ लिंग पूछा जा रहा है तो लिंग है स्त्रीलिंग। तो भाग्यवती शब्द का जो षष्ठी विभक्ति का रूप बनता है, वह नदी शब्द का जिस तरह से शब्द रूप बनता है, उसी तरह से भाग्यवती शब्द का रूप बनता है। नदी का रूप बनता है नद्याह नद्योह नदी नाम। तो भागवती शब्द का षष्ठी विभक्ति क्या होगा? भागवत्याह भागवत्योह भागवती नाम। तो इस तरह से इसके रूप बनते हैं, ये आपको आना चाहिए। तो इसके लिए एक अभ्यास अभ्यास करने की आवश्यकता होगी। आप भली भांति अभ्यास करेंगे तो इस तरह से विभिन्न जो शब्द होते हैं उनके शब्द रूपों को जान सकते हैं। इच्छया, इच्छया इसका मूल शब्द है इच्छा और विभक्ति है तृतीय विभक्ति, एक वचन का यह रूप है और यह स्त्रीलिंग का रूप है। प्रांतरे, प्रांतर यह मूल शब्द है इसका और सप्तमी विभक्ति का रूप है और लिंग है पुल्लिंग। वर्धायाम, वर्धायाम शब्द का मूल शब्द है वर्धा, विभक्ति है सप्तमी, लिंग है स्त्रीलिंग, वचन है एक वचन। तो इस तरह से हम विभिन्न जो शब्द दिए जाते हैं इनके मूल शब्द, विभक्ति, वचन और लिंग को पहचान कर लिख सकते हैं। अगला अभ्यास है, जिस तरह से अभी हमने शब्दों की पहचान की, इसी तरह से जो धातु रूप होते हैं, इन धातु रूप वाले जो पद होते हैं इनको भी पहचानने के लिए कहा जा सकता है। इनमें जो धातु रूप दिए जाते हैं उनमें से मूल धातु क्या है, उनमें लकार कौन सा प्रयोग हुआ है, पुरुष कौन सा है और वचन क्या है, इसकी पहचान करने के लिए कहा जाता कहा जाता है। तो आइए यहाँ अभ्यास में जो निर्देश दिया हुआ है उसे देखते हैं। निर्देश है अधोलिखितानाम पदानाम धातु लकार पुरुष वचनानि लिखत, अर्थात नीचे लिखे हुए विभिन्न पदों के धातु क्या है, उनमें लकार क्या है, पुरुष क्या है और वचन क्या है, इसको हमें पहचान करके लिखना है। तो एक उदाहरण दिया हुआ है, यथा आसीत। आसीत यह शब्द दिया हुआ है, इसका मूल धातु है अस, लकार है लंग लकार, पुरुष है प्रथम पुरुष और वचन है एक वचन। तो इसी तरह से अब कुछ शब्द दिए जा रहे हैं, इनके हमें धातु, लकार, पुरुष और वचन पहचान कर लिखना है। शब्द है वर्तते। वर्तते यह जो शब्द आया है इसका मूल धातु है वृत्त, लकार है लट लकार और पुरुष है प्रथम पुरुष, वचन है एक वचन। अगला शब्द है संति। इसका धातु है अस, लकार है लट लकार, पुरुष है प्रथम पुरुष, वचन है बहुवचन। कुर्वन्ति, मूल धातु है क्री और लकार है लट लकार, पुरुष है प्रथम पुरुष और वचन है बहुवचन। अगच्छत, इसका मूल धातु है गम, गम का रूप बनता है गच्छ और लकार है लंग लकार, पुरुष है प्रथम पुरुष, वचन है एक वचन। कथयन्ति, इसका मूल धातु है कथ, लकार है लट लकार और पुरुष है प्रथम पुरुष और वचन है बहुवचन। तो इस तरह से विभिन्न जो धातु के रूप दिए जाएंगे उनके धातु, लकार, पुरुष एवं वचन को हम भली भांति पहचान सकते हैं। इसके लिए भी हमें अभ्यास की आवश्यकता होगी। जब तक हम शब्द रूपों को नहीं पहचानेंगे, जब तक हम धातु रूपों को नहीं पहचानेंगे, तब तक संस्कृत के वाक्यों का भली भांति अनुवाद नहीं कर पाएंगे, भली भांति हम उन वाक्यों को समझ नहीं पाएंगे। तो इसलिए संस्कृत के, संस्कृत की समझ के लिए शब्द रूपों एवं धातु रूपों का भली भांति ज्ञान होना आवश्यक है। आइए आगे बढ़ते हैं अगले अभ्यास की ओर। कभी-कभी परीक्षा में शब्द रूप और धातु रूप के अलावा जो शब्द होते हैं, जो अव्यय शब्द होते हैं, उनको पहचानने के लिए कहा जा सकता है। कभी कुछ अव्यय शब्द दिए जाते हैं, उनको वाक्य में प्रयोग करने के लिए कहा जाता है, या कुछ वाक्य दिए जाते हैं या कोई श्लोक की कोई पंक्ति दे दी जाएगी, उनमें प्रयुक्त अव्यय पदों की पहचान करने के लिए पूछा जाता है। तो आइए देखते हैं यहाँ क्या दिया हुआ है। निर्देश है अधोलिखितानाम अव्ययानाम वाक्य प्रयोगम कुरुत। नीचे लिखे हुए अव्ययों का वाक्य प्रयोगम कुरुत, वाक्यों में प्रयोग करो। यहाँ कुछ वाक्य दिए हुए हैं, उनका जो कैसे हैं, मैं यहाँ कुछ शब्द दिए हुए हैं और वे शब्द कैसे हैं, वे अव्यय शब्द हैं। अव्यय किसे कहते हैं आप भली भांति जानते हैं। अव्यय उन शब्दों को कहा जाता है जिनका स्वरूप कभी बदलता नहीं है। चाहे वाक्य में हम पुरुष को बदल लें या लिंग को बदल लें या वचन को बदल लें या कर्ता को बदल लें, किसी भी स्थिति में वे परिवर्तित नहीं होते हैं। उन पदों को अव्यय पद कहा जाता है।
तो आइए, यहाँ शब्द दिया हुआ है पहला सर्वत्र। सर्वत्र का मतलब होता है सब स्थान पर। तो वाक्य में प्रयोग करना है, ईश्वरः सर्वत्र वर्तते, ईश्वर सब स्थान पर होते हैं। च, च का तात्पर्य होता है और, और ये जो है संयोजक अव्यय है, अर्थात विभिन्न पदों को जोड़ने वाला अव्यय होता है। जैसे हाँ, वाक्य में प्रयोग करेंगे च का। च का तात्पर्य होता है और। अहम पठामि लिखामि च, मैं पढ़ता हूँ और लिखता हूँ। तो दो चीजें हैं जिनको जोड़ने का कार्य यह च अव्यय जो है कर रहा है, यह संयोजक अव्यय है। इदम, इदम का तात्पर्य होता है यह। तो इदम यह नपुंसकलिंग का रूप है, तो नपुंसकलिंग वाले वाक्यों में इनका प्रयोग किए करेंगे। जैसे इदम, इदम पुस्तकम अस्ति, यह पुस्तक है। संप्रति, संप्रति का तात्पर्य होता है अब या इस समय। संप्रति अध्ययन कालः अस्ति, यह समय अध्ययन का समय है। सह, सह का तात्पर्य होता है साथ। तुलेंद्रः पित्रा सह गच्छति, तुलेंद्र पिता के साथ जाता है। भवान मया सह पठति, आप मेरे साथ पढ़ रहे हैं। तो इस तरह से सह, तो विभिन्न जो अव्यय पद दिए जाएंगे इनका हम सरल सरल वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं। इसके लिए आवश्यक है कि जो अव्यय पद दिए जाते हैं उनके अर्थ क्या हैं, इसको हमें जानना होगा। तो उन पदों के अर्थ को जान लेंगे तो निश्चित रूप से हम सरलता से उनका वाक्यों में प्रयोग कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला अभ्यास है पाठे निहितान प्रत्ययान चित्वा वाक्ये प्रयोगम कुरुत। पाठ में निहित प्रत्यय से युक्त।
पदों को चित्वा चुनकर वाक्य में प्रयोग करो। अर्थात पाठ में जो अव्यय कृदंत से युक्त माने प्रत्यय से युक्त, कृदंत प्रत्यय से युक्त या तद्धित प्रत्यय से युक्त पद हैं, उनको चुनना है और चुन करके वाक्य में प्रयोग करना है। तो पाठ में बहुत से शब्द प्रयोग आए हैं जो कृदंत से या तद्धित से संबंधित हैं। जैसे प्राप्य, कृतवन्तः, स्थापितं, प्रदत्तं, प्रशंसितं, व्यतीतवान, व्यतीतं, नियुक्तं, प्राप्तवान, निर्मातुम जैसे ये शब्द हैं। पाठ में किस तरह से इसका प्रयोग किया गया है इसको आप देखें और उसके आधार पर और कैसे कैसे वाक्य बना सकते हैं इसका एक अभ्यास आपको करना है। तो प्यारे बच्चों, अभी हमने अध्ययन किया पाठ स्वामी आत्मानंद। इस पाठ को हमने भली भांति समझा, पाठ के शब्दार्थ का अध्ययन किया और साथ ही साथ पाठ से संबंधित जो अभ्यास के प्रश्न दिए हुए हैं उनका हमने अभ्यास किया। यहाँ अभ्यास के प्रश्नों में जो प्रश्न दिए हुए हैं ये एक नमूने मात्र हैं। इसके, इससे इतर पाठ के आधार पर भी विभिन्न परीक्षाओं में तरह-तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। चूँकि आपने पाठ भली भांति समझा है, इसलिए पाठ से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न यदि पूछा जाएगा तो आप उन प्रश्नों के उत्तर देने में समर्थ होंगे। तो निश्चित रूप से यह जो पाठ है स्वामी आत्मानंद एक महान व्यक्तित्व पर आधारित पाठ रहा है। तो निश्चित रूप से हम उनके नेक कार्यों को समझ पाए हैं और साथ ही साथ संस्कृत से संबंधित जो विभिन्न तत्व हैं, चाहे वो संधि हो, चाहे समास हो या कृदंत हो, शब्द रूप हो, धातु रूप हो, इन चीज़ों का हमने भली भांति अभ्यास किया है। तो पाठ के माध्यम से हमारी जो संस्कृत के समझ है यह भी विकसित हुई है, यह मैं मानता हूँ। अंत में सर्वेभ्यो नमो नमः।